नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आस पर। सो ministry of mines के द्वारा odisha की मैंगनीज ओर की माइंस में बड़े पैमाने पे करप्शन को सामने लाया गया है। बताया जा रहा है कि odisha की जो मैंगनीज ओर की माइंस हैं, वहाँ से निकलने वाला जो मैंगनीज ओर है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, लेकिन जो व्यापारी हैं, जो ट्रेडर्स हैं, वो उसको कम क्वालिटी का बताते हुए सस्ते दाम में बेच रहे हैं, जिसको कि आगे महंगे दाम में एक्सपोर्ट किया जा रहा है। इसका जो नुकसान है वो ये है कि इसमें जो भी रेवेन्यू स्टेट को होने वाला था, जो भी रेवेन्यू सेंटर को होने वाला था, उसमें काफ़ी ज़्यादा कटौती देखने को मिल रही है, जिसका अल्टीमेटली नुकसान दोनों ही स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट्स को भुगतना पड़ रहा है। तो इसी पूरे मामले के बारे में डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं। साथ ही में डिस्कस ये भी करेंगे कि ये पूरा का पूरा जो मामला है ये आखिरकार सामने कैसे आया, ये बेसिकली किसी को पता कैसे चला कि यहाँ पर करप्शन हो रही है। इसी के बारे में जानकारी आपके साथ शेयर करी जाएगी। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, इसकी जो खबर है ये द हिंदू में भी सामने आई, Indian Bureau of Mines flags massive corruption in Odisha. और उसके बाद यहाँ पर भी आप देख पाएंगे ये खबर सामने आई है, massive corruption in Odisha is signalled by the Indian Bureau of Mines. खबर आज से लगभग छः सात दिन पुरानी है, इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे current affairs Crash Course में एनरोल नहीं किया है तो आप जाकर के कर सकते हैं, जिसमें कि पिछले एक साल के सभी current affairs साथ में संबंधित जितना भी स्टैटिक कंटेंट है वो दोस्तों आपके लिए अवेलेबल करवाया जाएगा। इसमें आपके लिए लाइव क्लासेस और साथ में मॉक टेस्ट भी उपलब्ध करवाए जाएंगे और ये पूरा का पूरा कोर्स आपको मिल रहा है मात्र बारह सौ निन्यानवे रुपये में, अगर आप लोग मेरा Coupon Code Anirudh यूज़ करते हैं। एनरोल करने के लिए जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। ऑल राइट, तो यहाँ पर कुछ रिपोर्ट्स सामने आई हैं जो कि Indian bureau of mines की हैं। ये दोस्तों जो विभाग है ये basically department sorry ministry of mines के ही तहत आता है। वहाँ के एक वरिष्ठ अधिकारी हैं जिन्होंने बताया है, एक लेटर इन्होंने लिखा है to the principal secretary of steel and mines department, जिसमें कि they have said that these lease holders of manganese ore are dispatching manganese ore allegedly as low grade from their mines located in Odisha to the traders who are operating from West Bengal, who subsequently sell it as high grade ore without any processing. तो अगर इसको बहुत ही सिंपल टर्म्स में समझने का प्रयास करें तो बेसिकली odisha की जो मैंगनीज ओर की माइंस हैं वहाँ से दोस्तों मैंगनीज निकाला जा रहा है, जो कि वैसे तो हाई ग्रेड का मैंगनीज है, लेकिन इसको सेल किया जा रहा है लो ग्रेड वाले मैंगनीज में। और ये जब सेल किया जा रहा है लो ग्रेड वाले मैंगनीज में, तो जो यहाँ पर व्यापारी है ये इसको आगे बेच रहा है हाई ग्रेड वाले मैंगनीज में, और ये इसमें कोई भी प्रोसेसिंग नहीं कर रहा, because असल में इसमें प्रोसेसिंग करने की आवश्यकता ही नहीं, वो डायरेक्टली हाई ग्रेड वाला मैंगनीज ही है। तो ये यहाँ पर जो ये वाली ट्रांजैक्शन हो रही है इसी का कुछ रॉयल्टी पेमेंट है जो कि सरकार को मिलता है, लेकिन क्योंकि ये बेचा जा रहा है ये दिखाकर कि लो ग्रेड का मैंगनीज है, तो जो सरकार को रॉयल्टी पेमेंट मिलती है वो काफ़ी कम मिलती है।
ये सामने कैसे आया, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। सो IBM यानी कि इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस ने अपने चिट्ठी में ये लिखा कि अंडर रिपोर्टिंग हो रही थी of grades in auctioned manganese ore mines in Odisha, wherein it was observed कि चार आउट ऑफ सेवन ऑक्शनड माइंस, यानी कि टोटल जो सात माइंस हमने ऑक्शन करी हैं उसमें से जो चार माइंस हैं जिनको एनालाइज किया गया है, जिनका निरीक्षण किया गया है, the share of low grade manganese ore had increased from 0% in 2020 to 65% to 100% in financial year 21-2022। यानी कि ऐसी खदानें जहां पर आपका लो ग्रेड मैंगनीज ओर का जो प्रतिशत था वो 0% था, वो सडनली आपको किसी किसी माइन में पैंसठ प्रतिशत देखने को मिल रहा है, किसी किसी माइन में हंड्रेड परसेंट देखने को मिल रहा है। ये सडनली इतना बड़ा राइज कैसे सामने आया? So auctioned manganese mines were where such drastic changes in grade of manganese ore has been reported. उनके नाम भी बताए गए हैं। इन्होंने बताया है कांथेर कोयरा, काटाशाही, कोलमोंग एंड महुल सुखा माइंस, इन सभी में हमें ये वाले सडन ड्रास्टिक चेंजेस देखने को मिले हैं, जो कि साफ-साफ बताते हैं कि यहाँ पे कुछ ना कुछ घपला चल रहा है, कुछ ना कुछ स्कैम चल रहा है, जो कि बेसिकली जिसके चलते जो नुकसान है वो गवर्नमेंट को हो रहा है। इन्होंने बल्कि ये भी बताया कि ऑक्शन करने के पहले, जब भी ऑक्शनिंग होती है तो उसके पहले ऑब्वियसली जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ india है वो बताता है कि इस माइन में आपको ये वाला ओर मिलेगा जिसमें आपको इतनी परसेंटेज का ओर मिलेगा, उसी बेसिस पे उनकी नीलामी करी जाती है, उसी बेसिस पे टेंडर का प्राइस भी फाइनलाइज किया जाता है। ऑक्शन करने के पहले उन्होंने बताया भी कि the low grade manganese ore ranged between 4.86% to 40% which suddenly went up to 98% in the same mines during extraction in the last two years. कि जब हमने आपको बताया था कि 4.86% से लेकर 40% के बीच में रेंज है, ठीक है, वो सडनली 98% कैसे हो सकती है? ये बात काफ़ी ज़्यादा मतलब इम्पॉसिबल है। तो इसीलिए ये चीज़ सामने आई। और बल्कि इन्होंने यहाँ पर इनके नाम भी बता दिए हैं कि जिन लोगों को लीज दे रखी थी उनके यहाँ पे नाम भी लिखे हुए हैं। जो सिलीजोरा कालीमाती एरिया में है वो AMCD ट्रांसपोर्ट लिमिटेड है, Barbil mining and industries private limited है, Kashvi power and steel private limited, modern India Concast limited, Thakur Prasad Sao and sons private limited. इनके नाम भी सामने लाए गए हैं कि यही लोग हैं जो कि यहाँ पे माइनिंग को कर रहे थे। Now before I move further and talk about कि इसका इम्पैक्ट क्या है, दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो लो ग्रेड और हाई ग्रेड मैंगनीज ओर है उसके दाम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मान लीजिए कि कोई ऐसा ओर है जिसमें 25% से भी कम मैंगनीज कंटेंट देखने को मिलता है, उसका दोस्तों जो दाम है वो बत्तीस सौ अट्ठाईस रुपये है।
वहीं पे अगर आप सेम मैंगनीज ओर जिसमें कि 46% मैंगनीज कंटेंट देखने को मिलता है, उसका दाम बीस हज़ार चार सौ सात रुपये है। आप मोटा मोटा अंदाज़ा लगा लीजिए सिक्स एक्स टाइम्स का डिफरेंस आ रहा है अगर आप लोग मैंगनीज ओर के जो परसेंटेज की बात करते हैं। और 25% से कम वाले मैंगनीज वाले ओर को लो ग्रेड कहा जाता है, उससे ज़्यादा वाले को हाई ग्रेड कहा जाता है। अब एक ऐसा मैंगनीज ओर जिसकी शायद सही वैल्यू 20,000 या फिर शायद उससे भी ज़्यादा हो सकती थी, उस मैंगनीज ओर को बेचा जा रहा है मात्र बत्तीस सौ अट्ठाईस रुपये में। नाउ ये पूरा का पूरा फ़ायदा किसको हो रहा है? केवल व्यापारियों को फ़ायदा हो रहा है जो कि इस पूरी ट्रेड को एग्जीक्यूट कर रहे हैं। इसके बीच में जो ये पूरा का पूरा पैसा होता है, इसका कुछ परसेंटेज शेयर होता है जो कि स्टेट गवर्नमेंट को मिलता है। नाउ ये आप देख लीजिए कि if the manganese ore is low grade, the lease holders pay lesser royalty to the National Mineral Exploration Trust and the District Mineral Fund. दोस्तों ये दोनों के दोनों जो ट्रस्ट और फंड है ना, ये बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाए गए थे। 2015 का कानून था जो संशोधन लाया गया था mines and minerals development and regulation amendment act 2015 में ये संशोधन लाया गया था, जिसके चलते एनएमईटी को भी एस्टैब्लिश किया गया था और साथ ही में डीएमएफ जिसको कि डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड भी कहा जाता है, इन दोनों को यहाँ पे गठित किया गया था। जो भी रॉयल्टी आती है वो इन्हीं ट्रस्ट और फंड्स में चली जाती है और जब ये पैसा यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है तो सरकार के द्वारा इसी पैसे का इस्तेमाल किया जाता है सो that जो वहाँ पे इलाके हैं, जो क्षेत्र हैं, जो वहाँ पे रहने वाले लोकल निवासी हैं, क्योंकि उनके ऊपर माइनिंग का नेगेटिव इम्पैक्ट आता है तो उनके उद्धार के लिए, उनके वेलफेयर के लिए उस पैसे को इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि मोस्टली वहाँ पे जो कम्युनिटीज़ आती हैं वो या तो ट्राइबल कम्युनिटीज़ होती हैं या ऐसी कम्युनिटीज़ होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा गरीब होती हैं, तो उनके फ़ायदे के लिए, उनके वेलफेयर के लिए पैसा इस्तेमाल होना था। लेकिन अब आप देखिए कि क्योंकि रॉयल्टी कम आ रही है तो पैसा कम इकट्ठा होगा और पैसा कम इकट्ठा होगा तो अल्टीमेटली इनके वेलफेयर के लिए सरकार के पास पैसा कम अवेलेबल होगा। अब आगे की कार्रवाई क्या है, तो 23C जो आपका सेक्शन है एमएमडीआरए यानी कि माइंस एंड मिनरल्स एक्ट का, उसके तहत स्टेट गवर्नमेंट्स आर एम्पावर्ड कि वो यहाँ पे रूल्स बना सकती हैं to prevent illegal mining, transportation and storage of minerals, और ये जिम्मेदारी भी राज्य सरकार की ही आती है to establish the correct grade of material being dispatched and charge auction premium, royalty and other payments की वो सारा कुछ सारा जो भी यहाँ पे निर्धारित होती हैं चीज़ें वो राज्य सरकार के द्वारा ही करी जाती हैं। बल्कि राज्य सरकार चाहे तो सेक्शन 45 के तहत, रूल 45 के तहत it can also suspend the licence in case it is found that the person और द कंपनी जो कि एंगेज्ड है वो गलत इन्फॉर्मेशन दे रही है, इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन दे रही है इन मंथली और एनुअल रिटर्न्स, उस केस में ये उनके लाइसेंस को रद्द भी कर सकती है। बट थोड़ी हैरानी और थोड़ी चौंकाने वाली बात यह है कि पिछले साल भी सेम चीज़, उस टाइम पर भी जो केंद्र सरकार की माइंस मिनिस्ट्री है, इन्होंने सेम चीज़ को रिपोर्ट किया था कि odisha की आयरन ओर और क्रोमाइट ओर वाली माइंस में भी हमें अंडर रिपोर्टिंग देखने को मिल रही है, और उस समय भी odisha ने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया है। एक साल होने को आया है लेकिन उन अंडर रिपोर्टिंग वाले केसेस के ऊपर odisha ने कोई भी एक्शन नहीं लिया है।
एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि शायद कहीं ना कहीं odisha गवर्नमेंट के जो अधिकारी हैं वो ट्रेडर्स के साथ उनकी मिली भगत है, कोई ना कोई कोल्यूजन यहाँ पे देखने को मिल रही है, कोई नेक्सस बना हुआ है जिसकी वजह से हमें ये प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है। अभी वो सारी चीज़ें ना तो सामने आई हैं ना पब्लिक हुई हैं, ये केवल स्पेकुलेशंस हैं जो कि यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। आपकी इस पूरे के पूरे मामले को लेकर क्या राय है कि इसका क्या समाधान हो सकता है, डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। Before I end the video बताना चाहूँगा दोस्तों, odisha भारत की एक बहुत ही ज़्यादा मिनरल रिच स्टेट मानी जाती है, जिसमें कि अगर आप देखें तो क्रोमाइट ओर के केस में 96.1% के आसपास जो पूरा कंट्री का शेयर है वो केवल odisha में ही है। बॉक्साइट में भी odisha बहुत रिच है, जिसमें से बाय द वे एल्यूमिनियम निकलता है, तो 51.15% जो शेयर है वो केवल odisha में है। हेमेटाइट का जो आयरन ओर होता है, ठीक है, आयरन ओर का जो हेमेटाइट ओर होता है सॉरी, उसमें 33.6% भी आपको odisha में देखने को मिलता है, और मैंगनीज में भी 43% के आसपास हमें केवल odisha में ही देखने को मिलता है। तो कोई छोटी मोटी नंबर्स नहीं है जो कि odisha में देखने को मिल रहे हैं, और अगर इसमें करप्शन हो रही है, यही उम्मीद है कि ये करप्शन जल्द से जल्द सामने लाया जाए और जो भी यहाँ पे दोषी लोग हैं इंक्लूडिंग द प्राइवेट ट्रेडर्स, उनको भी सज़ा मिलनी चाहिए। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। जाने से पहले एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने कोर्स में एनरोल नहीं किया है, अभी भी जाकर के एनरोल कर सकते हैं using the coupon code Anirudh, और ये आपको प्राइस मिलेगा। इसमें एनरोल करने का जो लिंक है दोस्तों वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.